Taiwan एक स्वतंत्र लोकतांत्रिक देश है और अपनी संप्रभुता की रक्षा के लिए वो कुछ भी करने को तैयार है। अशोक जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अशोक जी, हमने देखा कि चीन लगातार Taiwan को अपना अधिकार बताता रहा है, Taiwan पर अपना अधिकार, अपनी संपत्ति वो समझता रहा है, लेकिन पिछले लंबे समय से हम ये देख रहे हैं और जब से Taiwan में नई सरकार का गठन हुआ है उसके बाद में हमने ये देखा कि Taiwan भी बहुत मजबूती से चीन के सामने डटकर खड़ा हुआ है। China की इस हरकत को, चूंकि 125 युद्धपोतों से Taiwan को घेरने की कोशिश China ने की है, कैसे देख रहे हैं आप?
देखिए, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इससे पहले अभी जो सरकार सरकार आई है लाई चिंग-ते की, इनसे पहले जो राष्ट्रपति थी साई इंग-वेन, और वो 2016 से वहां की राष्ट्रपति थी, और उनका भी ये जो आए हैं लाई चिंग-ते, ये भी उन्हीं पार्टी उन्हीं की पार्टी को बिलोंग करते हैं, तो उनका भी नजरिया यही था, उनका भी रवैया यही था जो हम आ, किसी जोर जबरदस्ती से चीन हमको अपने साथ नहीं मिला सकता है, हम अपनी सॉवरेंटी को, अपनी संप्रभुता को हम बरकरार रखना चाहते हैं और चीन को हम बिल्कुल ये अधिकार नहीं देंगे जो वहां पर आकर हमारे ऊपर हमला करके वो अपने साथ मिला ले।
जी, जी,
चीन बहुत प्रयास करता रहा है, जो देखिए वन कंट्री टू सिस्टम जैसे उसने हांगकांग के साथ में किया, परंतु Taiwan ने देखा है हांगकांग के साथ क्या हाल हुआ है, जो भी उसकी इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस थी उन सबको खत्म कर दिया है और पूरी तरीके से जो चीन का सिस्टम है वो वहां पर उसके ऊपर लागू कर दिया गया है हांगकांग पर।
हम्म, लागू कर दिया है। जी,
तो इसीलिए वो बिल्कुल विश्वास नहीं करता है two one country two systems में, और वो इसको मेंटेन किए हुआ है। और चीन बस उसके उसको डराकर धमकाकर ये प्रयास कर रहा है जो वो किसी प्रकार से उसके ऊपर कब्जा कर ले, परंतु वहां पर अमेरिका के साथ Taiwan के अच्छे संबंध हैं, उनकी संधि है, और ये चीन यही समझता है जो अगर वो हमला करेगा तो फिर जरूर अमेरिका भी आएगा, चीन के विरुद्ध खड़ा होगा और वो उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा हर तरीके से, सामरिक तरीके से भी और आर्थिक तरीके से भी, क्योंकि सबसे बड़ा बाजार चीन के लिए वो अमेरिका ही है।
हम्म, जी, हम्म, जी, ठीक बात है।
तो इसीलिए अब वो इस पशुपेश में पड़ा हुआ है जो कब ऐसे काम करे।
हम्म हम्म,
तो इसीलिए जो आपने कहा 125 हवाई जहाज और इतने युद्धपोत लेकर, वो उसको धमकाने का काम अक्सर करता रहता है।
जी, अशोक जी, युद्धाभ्यास के नाम पर चीन ने Taiwan को जिस तरीके से घेरने की कोशिश की है, और हमने देखा कि इसके पहले जब Taiwan में लोकतांत्रिक चुनाव वहां पर हो रहे थे उसका विरोध भी China ने किया, लेकिन चुनाव फिर भी हुए, जनता ने अपनी सरकार चुनी और अब एक तरीके से मजबूत लोकतांत्रिक देश के रूप में Taiwan सामने है। और ऐसे में अब अमेरिका की रणनीति को आप कैसे समझ सकते हैं? चूंकि आपने इशारा किया कि चाइना का बहुत बड़ा बाजार अमेरिका के हाथ में है, ऐसे में आर्थिक स्थिति को देखते हुए क्या समझा जाए कि अमेरिका के डर से taiwan पर ज्यादा बढ़त बनाने में या हमला करने में चाइना डरेगा?
देखिए, दो चीजें हैं इसमें। एक तो ये जो आपने कहा जो चीन ने बहुत प्रयास किया, वहां पर जो इलेक्शन हो रहे थे तो उसने उस समय भी बहुत ऐसे युद्धाभ्यास किए और जो उनका taiwan की जो उनकी अपनी रेखा है जिसके अंदर बाहर के हवाई जहाज नहीं आने चाहिए उनकी अनुमति के बिना, वहां पर भी चीन अपने हवाई जहाज भेजता था, अपने युद्धपोत भेजता था।
जी, हम्म।
जो वहां के लोगों को डराया जाए, जो आप हमारे विरुद्ध ऐसी सरकार को वहां मत चुनिए जो चीन के विरुद्ध खड़ी हो।
हम्म।
परंतु ये सब षड्यंत्र करने के बावजूद वहां पर जो सरकार आई वो साई इंग वेन की ही पार्टी की सरकार थी, जो कि अपनी संप्रभुता को वो बहुत अच्छी तरीके से मजबूती से बरकरार रखना चाहती है। दूसरा आपका प्रश्न था जो क्या इसके अमेरिका के उनके साथ जो इतने अच्छे आर्थिक संबंध हैं तो इससे क्या चीन डर जाएगा?
जी,
नहीं, चीन डरेगा नहीं।
हम्म।
देखिए, चीन के लिए ये बिल्कुल जिसे कहा जाए सामरिक उसका लक्ष्य है जो taiwan को अपने साथ मिलाना।
जी,
तो इसीलिए उसने ये तो कहा है जो taiwan तो हमारे साथ मिलकर रहेगा, तो it is not a question of if but when.
हम्म।
तो वो ये इसका तैयारी कर रहा है जो वो कब उसके ऊपर हावी हो जाए। और अमेरिका का भी यही कहना है जो अगर शांतिपूर्ण taiwan आपके साथ आ जाता है तो वो अलग बात है, परंतु आप जोर जबरदस्ती से अगर आप taiwan को लेने का प्रयास करेंगे तो हमको बीच में जरूर आना पड़ेगा।
हम्म। ठीक है, ठीक है। बहुत संक्षेप में अशोक जी, क्या taiwan चीन का सामना करने में सक्षम है?
देखिए, taiwan बहुत छोटा सा वो क्षेत्र है, वो उसको यूनाइटेड नेशंस के उसमें अभी तक उसको देश का दर्जा भी नहीं मिला, वो मेंबर नहीं है, सदस्य नहीं है यूनाइटेड नेशंस का।
जी, हम्म।
पूरी दुनिया में बहुत कम देश हैं, करीब 10-12 देश हैं जो कि उसको मान्यता देते हैं, परंतु फिर भी उसको पूरा अधिकार है जो, क्योंकि वो डेमोक्रेसी है और चीन एक ऑटोक्रेसी है, तो उसे पूरा अधिकार है जो अपने सिस्टम के अनुसार वो रहे और चीन उसको ये परमिट नहीं करता है।
जी, बिल्कुल ठीक है जी, ठीक है जी। बहुत बहुत धन्यवाद अशोक जी इस तमाम जानकारी के लिए और इन दोनों खबरों के विश्लेषण के लिए। और इसी के साथ खबर दुनिया की में आज के लिए इतना ही। जाते जाते आपको छोड़े जाते हैं विश्व भर की कुछ महत्वपूर्ण।